master records आपको दिखाने वाला हूँ highlights ति यह highlights के कुछ picture मैंने डाली है यह एकदम new highlights है technique by full global highlights करने वाला हूँ तो जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखा है वह हमारे साथ बने रहे मैंने इनके highlights start कर दी थी product खतम हुआ दुबारा से मुझे सोचा मैंने कि कि ऐसा आप लोगों के लिए वीडियो बनाया जाए जिसमें अभी हम यूज़ कर रहे हैं ब्लॉंडर 30 वोल्यूम एंड स्मार्ट बॉंड स्मार्ट बॉंड डालने के बाद जो होता है बाल कभी भी फ्रिजी नहीं होते हैं हम ब्लीच यूज़ कर रहे हैं that doesn't mean की बाल खराब होंगे तो अभी हमने अच्छे से मिक्सिंग कर लेना है बैक के हेर्ज में मैंने लगा दिया है top of the year तक सारे section में लगा दिया मैं थोड़ा सा smart bond और use कर रहा हूँ वो बहुत जरूरी है तो जैसे ही यह mix हो जाता है अभी मैं front वाले section पे आ जाओंगा एक mid of the eyebrow वाला section निकाल के मैंने बाकी सारे बालों को किया tie और अभी यहां पे एक section पीछे वाला छोड़ दूँगा फिर front वाले hairs पे एक पतला slice लेके उसमें से weave करूँगा weave करने के बाद उसको अच्छे से foil paper में लगा दूँगा देखिए यह कैसा दिख रहा है एकदम अच्छा वाला weave अगर निकला है पतला पतला तो वो जादा अच्छा दिखेगा हमेशा दियान रखें जितना पतला weaving करोगे उतना अच्छा दिखने वाला है client के बालों पे मैंने लंबे लंबे foil cut किया हूँ है एक section निकाला मैंने extra छोड़ दिया दूसरा section पर मैंने slice लेके और उसमें weaving निकाल दिया देन उसके बाद मैंने लंबा अपना foil paper लिया bleach use किया लगा के छोड़ दिया चसी एट ओके देखते रहिएगा अभी next section पर same thing वसी side आगे की side मैंने दो section actually बड़ा section था उसको दो में divide कर लिया है divide करने के बाद इन बालों को slices निकाल लिया slices मेंसे weaving किया weaving मेंसे मैंने bleach लगा के छोड़ दिया देखिए इस तरीके से पतले पतले weave करोगे तो वह बहुत अच्छे दिखेंगे यह मैंने 30 volume से क्यों किया है क्योंकि इनके बाल version है एकदम कुछ भी use नहीं किया हुआ है case study यह है कि एकदम virgin hair है तो that doesn't mean कि आपको 40 volume लगाना है मैंने 30 volume लगाया बालों की नहीं नहीं तो 40 volume से band बच जाती है obviously आप लोगों को सब को पता है जो लोग bleach करते है तो 40 volume बहुत rare case में लगता है जहां पर बाल बहुत ज्यादा मोटे होते हैं या फिर बाल थिक होते हैं कोर्स होते हैं और या फिर उन पर कोई coating होता है ओके तो आप 40 volume यूज तो आप 40 volume यूज कर सकते हो otherwise क्या होता है जब आप 40 volume लगाते हो virgin hair पे इतने अच्छे बाल है जब healthy बाल है तो उसको damage मत करो एक बार तो आपका काम जब आप कर रहे हो हो जाएगा next time बिचारे उनके बाल किसी काम के नहीं रहेंगे ना तो वो smoothening कर सकते हैं ना वो highlights दोबारा कर सकते हैं ना वो keratin कर सकते हैं the thing is कि बाल damage मत करो जितने कम में काम चलता है उसको चलाओ 30 volume में हमारा काम हो रहा है मैंने सारे बालों में foil लगाके छोड़ दिये हैं अब ही wait करेंगे second highlights भी चल रहा है हमारा यहां पे जैसे ही second highlights हो जाते हैं almost 45 minute तक किया हमारा स्टाफ है smart bond 30 volume and blonder तीनों को mix करके मैंने पूरे बालों में लगा दिया अब जैसे ही timing हो जाता है उसके बाद मैं चेकिंग करना शुरू करूंगा length पे यह हमारा page है hair solution जो की है Instagram पे देखिए color बहुत अच्छा आ चुका है इसको ह and towel तो उसको निकाल देंगे जो जो बालों पे color आ चुका है देखिए कितना अच्छा color है काफी लोग बोलते सर हमसे तो color आता नहीं है just see it color in the sense यह अभी बालों का undercoat आया है जिसको हमने बालों को fade किया है बालों में से जितने colors थे उनको निकाल दिया है बट उसमें अभी yellow color बाकी है तो हमने बालों का color fade किया है ना कि इसमें कोई color लेके आए ओके तो इसको color नहीं बोलते हैं यह हमने fade किया हुआ है इसमें यह ध्यान रखिएगा तो यहां पे अभी हम क्या कर रहे हैं सारे बालों में से foils को निकाल रहे हैं जहां पे और डी bleach ने अपना काम कर द यह है जैसी वह आज आता है देन उसके बाद मैं सारे बालों को rinse करूंगा wash करूंगा shampoo करूंगा shampoo करके सारा जो bleach product है वो निकाल दूँगा वो निकालने के बाद हम इसको color करेंगे deposit करेंगे depositization जो है वो भी आपको दिखाऊंगा कौन-कौन से color करने वाला हूँ मैं वो भी आप use कर सकते हो otherwise इसको color जरूरी है deposit करना because ऐसे तो बाल dry हो जाते और frizzy हो जाते damage हो जाते है राइट तो damage नहीं होने चाहिए उसके लिए आपको बालो को अच्छ से color deposit करना पड़ेगा तो काफी हद तक almost सारे बालों में सिर्फ crown area रह गया बाकी सब बालों में जो highlights हैं वो हमने add किये थे वो आ चुके हैं अभी यहां पे color हो चुका है तो अभी wait करेंगे थोड़ा सा और जैसे crown area होता है तो हम wash करेंगे इनके hair को wash करने के बाद हम इनमें करेंगे deposit color deposit तो आप देखते रहिए हमारे साथ जुड़े रहिए shampoo हो चुका है अभी मैं करूंगा इनको dry बालों को dry करना आप लोगों को सब को पता बहुत ज़रूरी है यह crown area बहुत अच हो चुके हैं बाल ड्राइ कर चुका हूं मैं पूरे बालों को अच्छे से dry करने के बाद एक बर फिर से short दिखा रहा हूं जो मेरे पास pictures पड़ी हुई थी तो वो मैंने add कर दी है इसके अंदर तो आप लोगों को दिखा जाए यह color after pre lightning होने के बाद ऐसा color बालों में दिख रखाऊंगा कौन से color हम add कर रहे हैं तो यहां पर दो color है 7.35, 5.8 5.8 और यह है 6.77 और 5.8 के साथ 5 नमबर भी है तो यह तीन अलग अलग बाउल रखूंगा मैं mix करूंगा मैं और दोनों client के बालों में यह color deposit करूंगा जिन लोगों ने अभी तक मेरा Instagram पेज फोलो नहीं किया है प्लीज जाएं और फोलो कर लें जो भी questions है आप चाहके हमें वहाँ पे पूछ सकते हैं कोई भी problems हो हमें call कर सकते हैं बट problems के लिए call नहीं आप call कर सकते हैं हमें course inquiry के लिए जो की हमने उपर दिया हुआ है तो अभी हम करने वाले है color deposit उसके लिए मैं पहले sectioning different जो है वो निकाल लूँगा देखिए यहाँ पे sectioning निकालना क्यों जरूरी है क्यों मैं different way में color करने वाला हूँ मैं section by section color लगाऊंगा और छोड़ता जाऊंगा तो total 3 color हैं जिसमें इसे एक color दोनों में लगेगा एक बाउल जो बनाया है वह दोनों में use होगा और एक बाउल बैर विज़ें सिर्फ उसमें use होगा जो अलग highlights है待 इसमें तो कट्र मैं सभी हम दोनों use कर रहे हैं सेम बाउल अभी इसमें क्या करना है आपको सिर्फ कलर अप्लिकेशन करना है जैसे आप ग्लोबल कलर करते हो सारे बालों में अच्छे से कलर लगाएंगे और छोड़ देंगे तकरीबन जो टाइमिंग रहता है हेर कलर का ठीक है ओल्मोस्ट आइधिंक 45 मिनिट्स तो यहां पर सेक्शन बाइस सेक्शन आपको लगाना है कलर एक सेक्शन पर वो गलर लगाया है दूसरे पर दूसरा इसमें क्या हो रहा है कि हमने दोनों mix and match section में color लगा दिया है जब mixing हो जाएगा तो पता है नहीं चलेगा कहां कौन सा color कैसे लगा हुआ है तो इसी तरीके से color लगाते जाएं अपने highlighted hair पे और comb करते जाएं ताकि color equally spread हो पाए इस color को roots पे लगाने की कोई जरूरत नहीं है ओके इतना सब कुछ मैं बताता हूँ आप लोगों को आपको इतना detail में बताता हूँ I don't think अभी तक कोई भी channel YouTube पे इतना detail में इतने अच्छे से बताता होगा इतने अच्छे से बताने का मतलब यह है आप लोगों का सिरफ प्यार मिलता है इतने जादा लोग comments करते हैं likes करते हैं तो हम लोग ऐसी videos upload करते हैं अगर आपको यह video पसंद आ रहा है तो please हमारे इस channel को subscribe कर दे like कर दे इस video को comment कर दे और share कर दे अपने friends के साथ और जिन लोगों को भी कोई question पूछना होता है please आप हमारे Instagram page पे भी जा सकते हैं वहां पे भी हमें call कर सकते हैं और पूर सकते हैं questions जो भी आपके problems है और या फिर हमें second option आप जिनको भी course करना है हमारा एक academy है एमदाबाद में आप हमें call कर सकते हैं जैसे कि अभी screen के उपर आ रहा है hair solution लिखा हुआ यह हमारा Instagram page है आप हमें follow कर सकते हैं question कर सकते हैं वहां पे हम update करते रहते हैं हमने कौन सा वीडियो डाला है कब live आ रहे हैं वो सब और second जो मैं उपर number दे रहा हूँ course detail के लिए आप मुझे call कर सकते हैं Monday to Friday बारा से पांच के बीच में कभी भी पूछने के लिए कि course कहां पे है कैसा है क्या क्या है आप उस number पे आप call करके पूछ सकते हैं सो वार से शुक्रवार तक बारा से पांच के बीच में please late night और early morning call मत करें okay जैसे ही मैं यहां पर अच्छे से color application कर देता हूं उसके बाद मुझे wait करना है almost 45 minute अभी मैं application कर रहा हूं तो इसलिए थोड़ा सा वीडियो fast forward में बना दिया मैंने ताकि आप लोगों को भी problem ना आए कि इतना लंबा वीडियो हो जाता है जैसे ही एक section में एक bowl का color लगाएंगे दूसरे section में दूसरे bowl का color तो मैंने जैसे आपको बताया यहां पर दो color mix हुआ है मेरे पास जो आपने already video के starting में देख लिया था कि हमने कौन-कौन से दो color use किये हैं highlighting के लिए section by section हम वो color लगा रहें एक section पे एक color दूसरे section पे दूसरा color फिर अलग से तीसरे section पे पहला color fourth section पे दूसरा color तो इसी तरीके से सारे बालों में मुझे color application कर देना है जैसे ही यह application हो जाएगा 45 minute wait करेंगे और फिर उसके बाद rinse out कर देंगे ड्रायर कर देंगे मैं आपको result दिखाऊंगा ओके और मैं आपको बताऊं हमारा एक second channel है जिसका नाम है current life आप जाके उसको follow कर सकते हैं मेरी खुद की personal video है वहाँ पे अगर आपको video पसंद आती है तो मैं और video upload कर सकता हूँ आप comment करके बता सकते हैं sir हमें video पसंद आया आप please और video बनाए अपने second channel पे भी मैंने काफी अद तक video डाली हैं उसमें 10-12 बट उससे जादा अभी तक नहीं डाली मेरे पास video पड़ी हैं बट मैंने upload नहीं की हैं बहुत सारे अलग-अलग variation में videos है मेरे पास उसमें भी मैं plan कर रहा हूं उसको भी आगे बढ़ाया जाए तो यहां पर section by section client का different experience है और मुझे यह भी पता है कि आप लोगों ने भी इस तरीके से कभी color नहीं किया होगा इसलिए मैं आप लोगों को भी बता रहा हूं आप भी कर सकते हैं section by section color लगा के छोड़ सकते हैं okay और मैं आपको बताना चाहता हूं जो भी product मैं use करता हूं वो product अगर आपको खरीदने हैं तो वीडियो के नीचे description box में मैंने links दिया हूं है आप जाके online खरी सकते हैं जो भी हम product use करते हैं वो product online मिलते हैं okay तो वो खरीदने के लिए amazon link पे जाईए आपको particular discount मिलेगा अभी इनका color almost complete हो चुका है second जो हमारे client थे उनका color wash होके dryer हो चुका है उनको बहुत पसंद आया है वो बार बार अपना mobile निकालके pictures क्लिक करनी है, selfie ले रही है, photos ले रही है because उनको वो color बहुत पसंद आया है जैस आप video upload कर सकते हो, मुझे color बहुत पसंद आया, यह हमारा client था, अमदाबाद में यह नोंने हमारा channel देखा था, तो इनको हमारा काम पसंद आया, तो यह लोग हमारे पास highlights करवाने के लिए आए, हम अमदाबाद में services भी करते हैं और पढ़ाते भी हैं, तो कुछ लोगों को अगर clients, as a client आना है, वो भी आ सकते हैं, और as a student आना है, तो वो लोग भी आ सकते हैं, तो यहाँ पे बालों को हम कर रहे हैं dry, देखिए, बाल सुखाना क्यों जरूरी है, क्योंकि बाल सुखेंगे नहीं, तो color कभी भी दिखता ही नहीं कि क्या किया है हमने, तो बाल लंबे भी हैं, इनके dry भी हैं, ठीक है, बाल लंबे होंगे, obviously dry हो जाते हैं, तो client को color बहुत पसंदा रहा है, एक side का color मैंने दिखा दिया है, और ready dryer करके, इनके बाल टूट भी गए हैं, because इन्होंने 3 साल पहले something या 2 साल पहले इन्होंने highlights करवाए हुए थे, तो breakage हुए हुए काफी बाल, बट इसमें मैं हलका हलका curls भी कर रहा हूं, out curls और बालो को थोड़ा थोड़ा, थोड़ा round देने की shape मैं सोच रहा हूं, ताकि बाल थोड़े से अच्छे दिखेंगे, तो मैं बता रहा था कि अगर आप online खरीदना चाहते हैं, कुछ भी जैसे कि ये dryer, brush, color, और जितनी भी चीज़े मैं use करता हूं, apron, section clip, वो मेरे वीडियो के नीचे description box में जा के Amazon से खरीज सकते हैं, आप, okay, एकदम cheap rate में मिलेगा, और professional समान मिलेगा, नकली नहीं मिलता है, because मैं और रड़ी काफी brand के साथ काम कर चुका हूं, और अभी मैं Amazon के साथ कर रहा हूं, तो लोग बोलते हैं, काफी website पे लोग नकली समान बेशते हैं, तो वहां से आप बिलकुल ध्यान से वो समान खरीदे, Amazon पे ऐसा नहीं होता है, actually, तो यहां पे किया जा रहा है, बालो को blow dry, front वाले hairs को अच्छे से करेंगे, blow dry, यह actually वीडियो में ने बनाए हुए, almost एक महीने क उपर हो गया, बट अभी मैं upload कर रहा हूं, क्योंकि काफी busy था, बीच में मैं घूमने भी गया हुआ था, उस चक्कर में मैं वीडियो upload नहीं कर पाया, यह इनके बालो का, देखिए, एकदम आप, मैंने color कितना light कर दिया था, आपने देखा था, बट उसको फिर settle shade में ले आया, बिकोज जो मुझे color चाहिए था, यह color मैंने पहले bleach में किया, देन उसके बाद मैंने, उसमे color deposit करके, एकदम settle shade में ले आया, तो यह चीज़ आपको दिखाना चाहता हूं, यह हमने chocolate color add किया था, इनमें, तो आप pre light करो, then color depositing करो, then wait करो, तो आप result देख सकते हैं, एक आज के लिए इतना ही, फिर मिलता हूँ, next video में, तब तक के लिए मेरे साथ बने रहें, यह pictures देख लें, और हमारे channel को subscribe कर दे, like कर दे, वीडियो को share कर दे, comment कर दे, और मेरे दूसरे channel current life को भी subscribe कर दे, और हमारा जो page है, जो की Instagram और Facebook पे है, जिसका नाम है Hair Solution, वहाँ जाक हूँ, next video में, तब तक के लिए, bye bye